नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ फ्रूट वाली चटपटी चटनी। अब देखिए, इमली की या गुड़ इमली की चटनी तो आप खाते ही हैं, ये फ्रूट वाली चटनी आपको इतनी मज़ा आ जाएगी ना, सुनने में और देखने में आपको अजीब लग रहा होगा, पर आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी तरह चटपटा खाना अच्छा लगता है तो आपको ये बहुत पसंद आएगा, और अगर नहीं भी खाना अच्छा लगता है तो एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको अच्छा लगना शुरू हो जाएगा। उसके लिए गैस को ऑन करके मैंने यहाँ पर एक बर्तन में डाल दी है आधा कप जितनी इमली, और इसके अंदर हम डाल देंगे पानी। एक ग्लास जितना पानी डाल दिए इस, इसके अंदर, और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए लगभग आपको इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। बीच बीच में मिक्स करते रहिएगा, और जैसे जैसे आप इसे पकाते जाएंगे ना, इमली जो है ना वो नरम यानी कि सॉफ्ट हो जाएगी। यहाँ पर लगभग दो से तीन मिनट हो गए तो गैस को बंद करके इसे हम साइड में रख देंगे। और उसके बाद मैंने फिर से गैस को ऑन कर लिया, एक कढ़ाई रख दी है और इसमें मैं डाल रही हूँ गुड़। तो ये एक कप जितना गुड़ है बारीक कटा हुआ, और आधा कप इसके अंदर हम पानी डाल देंगे और अच्छे से मिलाते हुए इसे हमें पकाना है। बस गुड़ जो है ना पानी में घुल जाए तब तक ही इसे हमें पकाना है। मतलब गुड़ को सिर्फ आपको मेल्ट करना है, चाशनी नहीं बनानी है एक या दो तार वाली। बस गुड़ देखिए पानी में अच्छे से घुल गया है। अब इसे इसी तरह से पकाते जाना है। और साथ ही साथ ना ये जो इमली, इमली पका के रखी थी ना, मैंने इसे अच्छे से मसल लिया और छान लिया, तो ये इमली का पानी भी डाल दे। इसे लगातार चलाते जाए और इसे आपको पकाते जाना है। तो आप देख सकते हैं बीच बीच में इसमें देखिए इस तरह से उबाल भी आता जाएगा, और साथ ही साथ इसे आपको बीच बीच में मिक्स भी करते रहना है। जैसे जैसे आप इसे पकाते जाएंगे ये गाढ़ी होती जाएगी एक चटनी की तरह। और साथ ही साथ आपको इसके अंदर मसाले भी डालते जाना है। सबसे पहले मैंने डाल दिया है आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, इसी के साथ एक चौथाई चम्मच काला नमक, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच भुना जीरा पाउडर। अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग इसे हम चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, जब तक ये गाढ़ी नहीं हो जाती तब तक। यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये देख सकते हैं चटनी कितनी बढ़िया सी गाढ़ी हो गई है। बस ये ऐसी हो जाए ना, देख सकते हैं इस तरह से, तब इसके अंदर हम डालेंगे फ्रूट। तो यहाँ पर मैंने दो तरह के अंगूर ले लिए हैं, एक हरे वाले और एक काले वाले। दोनों को मैंने पानी से अच्छे से वॉश करके बीच से काट लिया। आधा आधा कप मैंने डाले दोनों अंगूर, आधा कप मैंने अनार के दाने डाले हैं। एक केले को छील कर इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में हमें काट लेना और इसे डाल देना है। और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हमें एक से दो मिनट तक ये चटनी को और पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से दो मिनट हो गए हैं और ये चटपटी फ्रूट की चटनी बनकर तैयार है, जो खाने में इतनी टेस्टी लगती है ना, आप इसे पकौड़े पराठे ऐसे ऐसे ही खाएं, काफ़ी चटपटा स्वाद आता है और खाने में काफ़ी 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 टेस्टी लगती है। जितनी तारीफ़ करो उतनी कम है। तो घर पर इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.